हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज हम अपने किचन में बनाने वाले हैं आम का अचार। यह अचार बनाना बहुत ही आसान है। दोस्तों, ये हमने कच्चा आम लिया है। सबसे पहले हम इसका ढेपी काट कर निकाल देते हैं। दोस्तों, हमें इस बात का ध्यान रखना है, आम में हमारे जाली पड़ी रहनी चाहिए, आम हमें वही लेना है। दोस्तों, ये हमारा तैयार हो गया है। अब इसे हम काटना शुरू करते हैं। एक आम में हम 4 भाग करेंगे। दोस्तों, अब हम लेंगे आम काटने के लिए एक सरौता। चाकू से हमारा बिल्कुल नहीं कटेगा। दोस्तों, अब हम लेंगे एक सूती कपड़ा, इसी के नीचे हम लगा देंगे, नहीं तो आम काटते समय हमारा फिसलेगा। अगर हम कपड़े पे लगाते हैं तो ये आम हमारा फिसलेगा नहीं। तो अब हम आम को काटना शुरू करते हैं। दोस्तों, सारे आम को हमने काट कर तैयार कर लिया है। अब इसका हम गुठली अलग कर देते हैं, क्योंकि हमें गुठली की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, सारे गुठली को हमने निकाल कर अलग कर दिया है। अब इसमें 1 चम्मच नमक और 1 चम्मच हल्दी मिलाकर अच्छे से 1 घंटे के लिए हम छांव में रख देंगे। दोस्तों, नमक और हल्दी इसलिए मैं लगा रही हूँ, इसका पानी सारा निकल जाएगा। 1 चम्मच हल्दी इसमें डालती हूँ और 1 चम्मच रहा नमक। अब इसे हम हाथ से अच्छे से मिला देते हैं और 1 घंटा के लिए इसे रख देते हैं ढक के। दोस्तों, हमें इस बात को ध्यान देना है, हल्दी और नमक अच्छे से इसमें मिल जाना चाहिए। दोस्तों, इसमें हमने अच्छे से हल्दी नमक को मिला दिया है। अब इसे 1 घंटा के लिए ढक के रख देते हैं। दोस्तों, 1 घंटा हमारा हो गया है। अब इसे हम एक दूसरे बर्तन में निकाल के रख लेते हैं। बर्तन हमारा जिसमें रखेंगे भीगा नहीं होना चाहिए, एकदम साफ होना चाहिए और सूखा रहना चाहिए। दोस्तों, आप सब देख सकते हैं आम का सारा पानी निकल गया है। दोस्तों, अब इसे हम बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसमें हम कूटा हुआ लहसुन इसमें डालेंगे। लहसुन की मात्रा हम इसमें ज़्यादा डालेंगे।
दोस्तों, आम हमारा 1.5 किलो है, लहसुन हमारा 100 ग्राम है। दोस्तों, इसके बाद हम कूटा हुआ अदरक इसमें डालेंगे। अदरक को कूटने के बाद हम इसे 10 मिनट तक धूप में सुखाएंगे। दोस्तों, अदरक को धूप में सुखाने से इसका पानी ख़त्म हो जाता है। इसके बाद इसमें हम 2 चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसमें डालेंगे। इसके बाद हम 1.5 चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर इसमें डालेंगे। इसके बाद इसमें हम आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। काली मिर्च को हमने भून लिया है, तब इसके बाद हम इसको पीसा है। अब इसके बाद इसमें हम 1.5 चम्मच हल्दी पाउडर इसमें ऐड करते हैं। दोस्तों, अब इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे। अब इसके बाद हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे। नमक को कम ज़्यादा आप सब कर सकते हैं। अब इसके बाद इसमें हम तेल को डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। दोस्तों, तेल को हमने 1 कटोरी लिया है। अब तेल को हम धीरे धीरे डालते जाएंगे और इसे अच्छे से मिलाते जाएंगे। दोस्तों, ये हमारा अचार बनकर बिल्कुल तैयार है, आप सब देख सकते हैं।
दोस्तों, यह अचार बनाना बहुत ही आसान है। हमने इसे एक सिंपल तरीके से बनाकर तैयार किया है और कम खर्च में भी बनाया है। दोस्तों, जब आपका मन करे तो इसे तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए।
दोस्तों, हमें इस बात का ध्यान देना है, अचार बनाने के बाद हमें प्रतिदिन 1 घंटा के लिए धूप में रखना पड़ेगा, 1 हफ्ते तक। धूप दिखाने से ये हमारा अचार ख़राब नहीं होगा, सालों साल तक चलता रहेगा। दोस्तों, इस अचार को हमारे तरीके से आप सब ज़रूर बनाइएगा और ज़रूर खाइएगा। दोस्तों, ये मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अब मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।